हाय, मैं prashant आप सभी का अपने YouTube channel Equity2Commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में जो बात करने जा रहे हैं वो आपको volume profile के ऊपर बात करने जा रहे हैं और यहाँ पे देख सकते हैं ये यहाँ पे आपको volume profile एडेड भी दिखेगा। तो मैं आपको सबसे पहले बता देता हूँ कि हम volume profile के ऊपर इस वीडियो में क्यों बात कर रहे हैं, volume profile का इंपॉर्टेंस क्या है। तो इसके इंपॉर्टेंस को समझना है क्योंकि बहुत सारे लोगों को यही आइडिया नहीं होता है कि हमें इस पर्टिकुलर टॉपिक पे बात क्यों करना। तो आपको ये पहले समझ में आना चाहिए कि इसका इंपॉर्टेंस क्या है। तो सबसे पहले जो मार्केट में आपका 80% वॉल्यूम आता है वो टॉप के 10% ट्रेडर्स वॉल्यूम लेके आते हैं और वही टॉप के 10% ट्रेडर्स हमेशा ताक में रहते हैं कि वो मार्केट को मैनिपुलेट कर सके और काफ़ी हद तक बहुत बार वो मार्केट को अपने फेवर में मैनिपुलेट भी करते हैं। तो हम एज ए रिटेल ट्रेडर उनसे कंपटीशन नहीं कर सकते हैं क्योंकि उनके पास टेक्नोलॉजी अवेलेबल रहता है, एल्गोरिदम अवेलेबल रहता है, एक्सपर्ट लोग अवेलेबल रहता है, तो उनसे हम किसी भी फील्ड में कंपटीशन नहीं कर सकते हैं। तो हमारे पास चारा क्या बचता है? हमारे पास चारा यही बचता है कि हम उनको फॉलो करें, वो जो कर रहे हैं उनको फॉलो करें। लेकिन उनको फॉलो करना भी आसान नहीं रहता है। उनके पास बहुत ज़्यादा पैसा रहता है, लेकिन जब वो ट्रेड लेते हैं तो वो दिखाते नहीं है कि मेरे पास बहुत ज़्यादा पैसा रहता है। वो ट्रेड लेंगे छोटे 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 क्वांटिटी में, तो उसको जो जनरल रिटेल ट्रेडर है वो नहीं पकड़ पाते हैं। आप उसको पकड़ सकते हैं किसके मदद से? volume profile की मदद से। volume profile आपको पिक करने में मदद करेगा कि कब बड़े ट्रेडर्स मार्केट में एंट्री किए हैं और किस लेवल पे एंट्री किए हैं, ये भी आपको एकदम क्लियर कट आपको बता देगा। इसलिए volume profile का इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा हो जाता है। अब आपके मन में एक और डाउट होगा कि वॉल्यूम और volume profile दोनों में क्या अंतर है। यहाँ पे एक और आपके मन में डाउट होगा कि वॉल्यूम और volume profile दोनों एक है या अलग-अलग। नीचे आपको यहाँ पे वॉल्यूम दिख रहा होगा और इस साइड में जो दिख रहा है ये आपका है volume profile. तो आपको समझ में आ गया होगा कि दोनों अलग-अलग चीज़ है। तो दोनों के बीच में डिफरेंस क्या है? वॉल्यूम हमें बताता है कि किसी पर्टिकुलर टाइम फ्रेम में कितना ट्रेडिंग हुआ है, कितना वॉल्यूम है, वो हमें बताता है। यानी अगर हम यहाँ पे बिग प्लेयर्स की बात कर रहे हैं, बिग प्लेयर्स किस पर्टिकुलर टाइम में एंट्री किए वो हमें बताता है वॉल्यूम। जबकि volume profile हमें बताता है कि किस पर्टिकुलर लेवल पे मार्केट में बिग प्लेयर्स एंट्री किए। इसको आप एक सिंपल एग्जांपल के थ्रू समझ सकते हैं। एक रूम अंधेरा पूरी तरीके से, बस उसमें कुछ सामान रखा गया है। आपको ये बताया गया कि उसमें सामान रखा हुआ, रूम पूरा अंधेरा, आप उस रूम में जाओगे। उस रूम में जाओगे तो आप बहुत बार ठोकर खाओगे क्योंकि आपको ये नहीं पता है कि कौन सा सामान कहाँ पे रखा गया। लेकिन जब आपको ये बता दिया जाएगा कि उस रूम में इतने सामान हैं और ये सामान इस पार्टिकुलर पार्टिकुलर जगह पे रखे हुए हैं, तब आप रूम कितना भी अंधेरा हो आप उसमें एंट्री कर सकते हो, आपको ठोकर नहीं लगेगा। तो वही काम हमें कौन बताता है? वॉल्यूम हमें बताता है कि उस रूम में हमें इतना सामान रखा हुआ, कहाँ पे रखा हुआ, ये कौन बताता है? ये हमें बताता है volume profile. तो इसलिए volume profile के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है। तब आपको इसका इंपॉर्टेंस समझ में आ गया होगा कि क्यों हम आज इस वीडियो में volume profile के ऊपर बात करने जा रहे हैं। हम किसी भी टॉपिक के ऊपर बात करते हैं उसका इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा होता है और धीरे-धीरे हम ग्रेजुअली टॉपिक के ऊपर बात करने जा रहे हैं, क्योंकि एक ही बार अगर हम हायर टॉपिक पे आ जाएंगे तो वो आपको समझ में नहीं आएगा, वो बाउंस कर जाएगा आपके सिर के ऊपर से, फिर उसको बनाने के पीछे कोई मकसद नहीं। इसलिए हम धीरे-धीरे जो सीरियस टॉपिक है उसके ऊपर वीडियो बनाने जा रहे हैं। और ये सारा वीडियो आपको कहीं भी फ्री में नहीं मिलेगा, ये सब आपका पेड कोर्स है। लोग जनरली तीस, चालीस हज़ार, पचास हज़ार, साठ हज़ार तक चार्ज करते हैं ये सब छोटी-छोटी बात सिखाने के लिए। तो यहाँ पे आप फ्री में सीख रहे हैं, बस एक ही रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अगर कंटेंट पसंद आए तो लाइक कीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और volume profile का इंपॉर्टेंस आज हम इस वीडियो में सीखते हैं। तो यहाँ पे अब हम सबसे पहले आईसीआईसीआई बैंक के चार्ट पे आते हैं और यहाँ पे हम volume profile को समझने की कोशिश करेंगे और volume profile के बेसिस पे हम ट्रेडिंग डिसीजंस कैसे ले सकते हैं, ये हमें ट्रेडिंग में हेल्प कैसे करेगा। हम यहाँ पे जो भी कुछ बात करते हैं, अल्टीमेट गोल क्या रहता है कि वो हमें ट्रेडिंग में कैसे हेल्प करेगा, वो हमारे ट्रेडिंग एक्यूरेसी को कैसे इंक्रीज करेगा, वही फोकस हम इस वीडियो में भी रखेंगे। volume profile हमें ट्रेडिंग डिसीजंस लेने में कैसे हेल्प करेगा, हम जो ट्रेडिंग करते हैं उसके एक्यूरेसी को कैसे इंक्रीज करेगा। तो चलिए देखते हैं। अब यहाँ पे देखिए आईसीआईसीआई बैंक के हम प्रीवियस मूव को देखेंगे, उससे पहले हम आज के मूव को समझने की कोशिश करते हैं। नीचे आपको वॉल्यूम दिख रहा होगा, उस पर ध्यान नहीं देना, इधर आपको ये volume profile है। volume profile अगर आपको ऐड करना है तो देख सकते हैं जीरोधा के ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म में जा सकते हैं या फिर अपस्टॉक या एंजल ब्रोकिंग किसी के भी ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म में जा सकते हैं। और यहाँ पे आपको स्टडीज पे क्लिक करना है और इसके बाद यहाँ पे आपको volume profile टाइप करना है और ये वाला दिख जाएगा, ये आपको ऐड कर लेना है। फिर आपको इस तरह का चार्ट आपको ऐड हो जाएगा। ठीक है, कहाँ से ऐड करेंगे आइडिया मिल गया। अब यहाँ पे देखिए आईसीआईसीआई बैंक आज आपका गैप अप ओपन हुआ है। ठीक है, अब जैसे ही गैप अप ओपन हुआ है इस लेवल पे आप volume profile देखिए, आपको एकदम थिन दिखेगा, मतलब यहाँ पे कोई बायर इंटरेस्टेड नहीं थे। अगर हम यहाँ पे वॉल्यूम देखें, इस कैंडल पे वॉल्यूम देखो तो वॉल्यूम आपको बहुत ज़्यादा दिख रहा है, ग्रीन वॉल्यूम है। ग्रीन वॉल्यूम इसका मतलब क्या है कि यहाँ पे हमें बाई साइड की तरफ जाना है, क्योंकि ये जो पॉजिटिव मोमेंटम है हमें आगे भी देखने को मिल सकता है। लेकिन अगर हम प्राइस एक्शन यानी तो सिंपल हम volume profile देखें, तो मुझे पता चल गया कि इस पार्टिकुलर लेवल पे क्या थे, कोई बायर इंटरेस्टेड नहीं था। अल्टीमेटली क्या आना था, प्राइस को नीचे आना था। तो यहाँ पे volume profile हमें कैसे हेल्प किया, यहाँ पे जो हम बाई साइड की तरफ जा सकते थे, जो हम गलत पोजीशंस बना सकते थे, सबसे पहले वो लेने से हमें बचा दिया, यानी जो लॉस मेरा हो सकता था लॉस से मुझे प्रोटेक्ट करके बताया। दूसरा कि बोला है कि प्राइस नीचे आएगा, अब प्राइस नीचे कहाँ तक आ सकता है, अब देखिए जिस एरिया में ज़्यादा वॉल्यूम है आपको ये एरिया दिख रहा होगा, इस एरिया में आपको बहुत ज़्यादा volume profile दिखेगा, तो प्राइस आपका इस एरिया तक आ सकता है। और प्राइस देखिए नीचे गिर के इस एरिया तक आया भी है। अब यहाँ पे आपको एक पॉइंट दिखेगा जहां पे आपको सबसे ज़्यादा volume profile दिखेगा, ये पॉइंट, ये पॉइंट है आपका लगभग 760 के लेवल पे। इस पॉइंट को हम क्या बोलते हैं, इस पॉइंट को बोलते हैं हम पॉइंट ऑफ control. Point of control हम क्यों बोलते हैं? हम यहाँ पे किस प्लेयर्स की बात करें, हम यहाँ पे बिग प्लेयर्स की बात करें, ऑपरेटर्स की बात करें जो मार्केट को अपने फेवर में मैनिपुलेट करने की कोशिश करते हैं और वही 10% लोग मार्केट में 80% वॉल्यूम लेके आते हैं। तो ये आपका जो पीओसी है, पॉइंट ऑफ कंट्रोल है, सबसे ज़्यादा इंटरेस्ट आपका उन्हीं लेवल पे होता है, यानी बिग प्लेयर्स का इंटरेस्ट। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, जो बिग प्लेयर है उनका इंटरेस्ट कौन से लेवल पे, उनका सबसे ज़्यादा इंटरेस्ट इस लेवल पे है। यानी इस लेवल पे अगर मार्केट ऊपर से नीचे आता है या इससे नीचे जाता है तो इसके बेसिस पे वो रिएक्ट करेंगे। यानी अगर प्राइस इससे नीचे गया है तो यहाँ पे आपको क्या करना होगा, इससे नीचे आपको बाई करना है और इससे ऊपर जाता है, अगर वॉल्यूम थिन हो गया तो फिर वहाँ पे आपको क्या करना, वहाँ पे सेल करना या नहीं तो आपको प्रॉफिट बुक करना। तो ये लेवल हमें एक लेवल बताता जिस लेवल पे बिग प्लेयर्स इंटरेस्टेड हैं। आप सिंपल शब्दों में एक बात समझ सकते हैं, big volume equal to big player. एक लाइन का कॉन्सेप्ट है, आपको सारा कुछ समझ में आ जाएगा। जहां भी आपको यहाँ पे बिग वॉल्यूम देखने को मिले, समझ आइए कि आपका बिग वॉल्यूम नहीं है, यहाँ पे ये बिग प्लेयर्स आपके मार्केट में एंट्री कर रहे हैं या मार्केट बने हुए या फिर उसका इंटरेस्ट इस पार्टिकुलर लेवल पे है। और आज आईसीआईसीआई बैंक को देख लीजिए, सबसे पहले आपका इससे थोड़ा सा नीचे था, अभी आपका थोड़ा सा ऊपर की तरफ चला गया। उससे पहले आपका पीओसी इस पॉइंट पे था और पीओसी धीरे धीरे ऊपर नीचे भी होते रहता है। तो इस पार्टिकुलर पॉइंट के बाद प्राइस नीचे आया, फिर प्राइस आपका ऊपर की तरफ गया, अब फिर ज़्यादा ऊपर गया। अब इस पॉइंट के बाद देखिए आपका क्या हुआ, volume profile थिन हो गया। फिर इसके बाद हमें उसके ऊपर बायर्स नहीं दिखे। फिर क्या हुआ, प्राइस आपका पीओसी पे आएगा यानी पॉइंट ऑफ कंट्रोल पे आएगा। फिर पॉइंट ऑफ कंट्रोल पे आया, फिर प्राइस आपका नीचे की तरफ आया। यानी यहाँ पे बायर्स और सेलर्स के बीच में जो फाइट है वो कंटिन्यू है। लेकिन ये फाइट कैसा है, ये फाइट एरिया वाइज फाइट है। सबसे पहला मार्केट आपका ऊपर की तरफ गया, यहाँ पे सेलर्स बैठे हुए हैं। सेलर्स ने क्या बोला, भाई तुम मेरे इलाके में आ गए हो, अब तुम मेरे इलाके से बाहर जाओ क्योंकि तुम्हारे में दम नहीं है, नीचे जाओ नहीं तो यहाँ पे हम तुमको पीट के बर्बाद कर देंगे। उसके बाद क्या हुआ, प्राइस आपका नीचे की तरफ भागा क्योंकि बायर्स में स्ट्रेंथ नहीं था। जब आप कमजोर पड़ो क्या करते हो, मजबूत आदमी है तो आप भागते हो, उससे लड़ोगे नहीं क्योंकि लड़ोगे तो मरोगे। तो क्या हुआ, बायर्स भागा, नीचे की तरफ भागा। अब क्या हुआ, अब यहाँ पे प्राइस आने के साथ ही क्या हुआ, बायर्स बोला है कि भाई अब तुम मेरे इलाके में आ गए हो, यहाँ पे मेरे पास बहुत सारे आदमी हैं। अब क्या हुआ, अब जैसे ही बायर्स के इलाके में आया तो सेलर्स कमजोर हो गया। अब बोला कि भाई अब तुम वापस भागो। अब क्या हुआ, प्राइस यहाँ से वापस ऊपर की तरफ भागा। फिर सेलर्स ने अपना इलाका यानी अपना रेंज बढ़ा लिया। अब सेलर्स यहीं पे हावी हो गया, बोला भाई हम इससे ऊपर तुमको जाने नहीं देंगे क्योंकि तुम्हारे में स्ट्रेंथ नहीं है, दम है तो फाइट करके ऊपर निकलो। बायर्स थोड़ा बहुत फाइट किया लेकिन नहीं निकल पाया, सेलर्स हैवी हुआ। फिर बायर्स आपका कहाँ नीचे की तरफ अपने घर की तरफ भागा। फिर प्राइस आपका देखिए यहाँ पे आ गया। तो इसी तरीके से volume profile के बेसिस पे आप बायर्स और सेलर्स के बीच में जो एक रेंज के बेसिस पे फाइट होता है, एक बायर्स ने अपना इलाका बना लिया और सेलर्स ने अपना इलाका बना लिया, और ये इलाका आज का नहीं बना हुआ है, आप प्रीवियस मूव को भी यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे प्रीवियस मूव को भी देखो, इस लेवल के करीब आने के बाद क्या हुआ, कल भी सेलर्स हावी हुए और उसके बाद प्राइस आपका नीचे की तरफ गया और ये लेवल जो बना था वो बायर्स का इलाका बन गया था। अब यहाँ पे एक और चीज आपको समझना है, ये जो है पॉइंट ऑफ कंट्रोल कल क्या काम कर रहा था, कल ये आपका रेसिस्टेंस के रूप में काम कर रहा था। जैसे ही प्राइस इसके ऊपर आया, यहाँ पे सेलर्स हावी थे, सेलर्स के इलाका में एंट्री किया, बायर्स में स्ट्रेंथ नहीं था, वापस से प्राइस आपका नीचे की तरफ भागा। ठीक है, जैसे ही नीचे की तरफ आया फिर बायर्स एक्टिव हुए और आज मार्केट गैप अप ओपन हुआ। गैप अप ओपन होने के बाद अब ये जो है पॉइंट ऑफ कंट्रोल, ये आपका लगभग सपोर्ट के रूप में काम कर रहा है, क्योंकि जैसे ही प्राइस इसके नीचे जाता है यहाँ पे बायर्स एक्टिव होते हैं और प्राइस आपका ऊपर की तरफ जाता है। तो यहाँ पे सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल भी आप कुछ हद तक इंट्राडे लेवल पे फाइंड कर सकते हैं। तो इसके बेसिस पे आप इंट्राडे ट्रेडिंग डिसीजंस भी आसानी से ले सकते हो। आज आपने देख लिया कि मार्केट ऊपर ओपन हुआ, लेकिन आपको पता था कि मार्केट नीचे आएगा। जब मार्केट आपका ज़्यादा नीचे आ गया तो यहाँ पे बाई डिसीजन लेके ऊपर की तरफ जा सकते थे, या नहीं तो आप इसके बेसिस पे प्राइस एक्शन भी अगर आप ऐड कर लो, जिसके ऊपर हमने बहुत सारे वीडियो ऑलरेडी बना रखा है। अगर आप यहाँ पे कैंडल के स्ट्रेंथ को भी देखने की कोशिश करोगे, यहाँ पे मैं थोड़ा सा जूम कर देता हूँ ताकि आपको क्लियर दिखे। तो यहाँ पे अगर आप कैंडल के स्ट्रेंथ को भी देखने की कोशिश करोगे तो उसके बेसिस पे आप थोड़ा बहुत और डिसीजन ले सकते हो। अकेले VOLUME PROFILE के बेसिस पे ट्रेड नहीं करना है। VOLUME PROFILE के साथ आपको और भी कुछ ऐड करना होगा, वो होगा आपका प्राइस एक्शन, तो आपका एक्यूरेसी आएगा। अकेले कोई भी इंडिकेटर या टूल या फिर वॉल्यूम कुछ भी मदद नहीं करेगा। यहाँ पे आपको VOLUME PROFILE देखना, उसके साथ वॉल्यूम देखना, उसके साथ आपको प्राइस एक्शन देखना है, फिर आपको एक क्लियर पिक्चर समझ में आएगा बायर्स और सेलर्स के बीच में ये फाइट चल रहा है, ये जो रेंज के बीच में फाइट चलता है, इलाके के बीच में फाइट चलता है, वो कैसे समझ में आता है आपको। वैसे यहाँ पे हम एक और एग्जाम्पल लेते हैं एच डी एफ सी बैंक का। यहाँ पे भी देख सकते हैं VOLUME PROFILE एडेड है, इसको हम रिफ्रेश कर देते हैं, ये हमारा लाइव मार्केट हम देख रहे हैं। अब यहाँ पे देखिए, तो यहाँ पे हम एक और एग्जांपल के थ्रू समझने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे हम H D F C bank के एग्जांपल पे आते हैं। अब यहाँ पे देखिए H D F C bank में क्या हो रहा है, यहाँ पे बहुत दिनों से एक रेंज मार्केट पकड़े हुए उसी रेंज के बीच में ट्रेड कर रहा है। सबसे पहले हम आज के मूव को समझने की कोशिश करते हैं। आज भी आपका H D F C bank gap up open हुआ था और देखिए ये इसका हाईएस्ट पॉइंट बना था, जो उसका हाईएस्ट पॉइंट बना था उसके बाद VOLUME PROFILE को अगर आप देखेंगे तो VOLUME PROFILE एकदम थिन है, मतलब इसके ऊपर बायर्स का बिल्कुल भी दबदबा नहीं है, बायर्स सेलर्स के इलाके में आ गया है जहां पे बायर्स बहुत ज़्यादा कमजोर है। फिर वहां से क्या करेगा, वहां से बायर्स भागेगा और प्राइस आपका नीचे की तरफ गिरेगा। उसके बाद देखिए प्राइस आपका नीचे की तरफ गिरा है।
और यहाँ पे सपोर्ट कहाँ लेगा। अब आपको यहाँ पे पॉइंट ऑफ कंट्रोल फाइंड करना। सबसे ज़्यादा VOLUME PROFILE आपको यहाँ पे दिख रहा है, ये आपका क्या बन जाएगा, ये आपका पीओसी लेवल बन जाएगा, यानी पॉइंट ऑफ कंट्रोल लेवल बन जाएगा। और ये लेवल आपका क्या करेगा, ये लेवल आपका सपोर्ट के रूप में काम करेगा, किसके लिए, एचडीएफसी बैंक के लिए, ठीक है। उसके बाद ये सब जो लेवल है, यहाँ पे आपका ये दो जो लेवल है ये आपका रेजिस्टेंस के रूप में काम कर रहा है। आज से नहीं, ये आपका लास्ट दो तीन दिन से ऐसा ही काम करता हुआ दिख रहा है। तो उसके बाद आप यहाँ पे कल के भी मूव को देख सकते हो। कल भी आपका क्या हुआ था, यहाँ पे देखिए इसी रेंज के करीब आया था और इस रेंज के ऊपर क्या था, बायर्स का कोई कंट्रोल नहीं था। इस रेंज के ऊपर कौन हावी थे, इस रेंज के ऊपर जो इलाका था वो सेलर्स का इलाका था। उसके बाद बायर्स यहाँ पे कमजोर हो गए, बायर्स का नंबर बहुत कम हो गया, तो क्या करेंगे, वापस से नीचे की तरफ जाएंगे और उसके बाद अगले दिन गैप डाउन ओपन हुआ है। फिर देख सकते हैं इस रेंज से इस रेंज के बीच में आते ही, मैं क्लियर कर देता हूं ताकि आपको समझ में आ जाए। यहाँ पे भी आप देख सकते हो सेम रेंज है, तो यहाँ से मैं आपको रेंज ड्रॉ करता हूं। देखिए ये जो रेंज है आपका, इस रेंज के बीच में क्या है, यहाँ पे आपका एक रेजिस्टेंस लाइन है और इसके ऊपर अगर आप VOLUME PROFILE को देखोगे तो VOLUME PROFILE आपका बहुत ज़्यादा थिन है। थिन का मतलब क्या है कि इसके ऊपर बायर्स का कोई कंट्रोल नहीं है, इसके ऊपर बायर्स बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो रहे हैं। और ये जो इलाका है ये किसका इलाका है, सेलर्स का इलाका, क्योंकि यहाँ पे बायर्स कमजोर नहीं है। मार्केट में दो ही लोग रहते हैं, बायर्स या सेलर्स। जहाँ पे बायर्स कमजोर है वहाँ पे सेलर्स हावी है, जहाँ पे सेलर्स कमजोर है मतलब बायर्स हावी हो जाएंगे। और यहाँ पे देखिए पिछले दो तीन दिनों से यही आपका रेजिस्टेंस के रूप में काम कर रहा है और यहाँ पे जाने के बाद प्राइस आपका नीचे की तरफ आ रहा है। एट द सेम टाइम अगर हम यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ करते हैं, ये रेंज, और यहाँ पे जाने के बाद क्या हो रहा है, यहाँ पे जाने के बाद बायर्स एक्टिव हो जा रहे हैं, क्योंकि ये जो इलाका है ये आपका बायर्स का इलाका है। इसके बाद आपका VOLUME PROFILE यहाँ भी थिन हो रहा है, नीचे की तरफ VOLUME PROFILE थिन होने का मतलब क्या है कि यहाँ पे सेलर्स अवेलेबल नहीं है, प्राइस इसके नीचे जाने के चांसेस बहुत कम दिख रहे हैं। मेन जो है ये जो लेवल है ये सब आपका यहाँ पे सपोर्ट के रूप में काम करेगा और यहीं से प्राइस का रिवर्सल भी आपको देखने को भी मिल सकता है। अभी भी लाइव मार्केट में देख सकते हैं प्राइस आपका इसी के करीब आ रहा है, यानी अगर इसके करीब प्राइस आता है तो यहाँ पे हमें रिवर्सल देखने को मिल सकता है। तो इस तरीके से आप लेवल्स भी फाइंड कर सकते हैं और इस लेवल के बेसिस पे आप इंट्राडे ट्रेड ले सकते हैं। ये आपका एक रेंज दे दिया और जब भी आपको रेंज मिलता है तो रेंज के बेसिस पे आप बेहिचक ट्रेड लीजिए, क्योंकि यहाँ पे आपको लगभग चार से दस बार प्रॉफिट मिल सकता है और सिर्फ एक बार नुकसान होगा। वो नुकसान कभी भी हो सकता है जब आइदर ये रेंज को ब्रेक करेगा चाहे ऊपर या नीचे, लेकिन उस एक लॉस के चक्कर में यहाँ पे हम चार से पांच बार प्रॉफिट नहीं छोड़ सकते। तो यहाँ पे आप देख सकते हो डेट यहाँ पे देख सकते हैं उन्नीस चार से लेके लगभग आज छब्बीस चार, इन चार से पांच ट्रेडिंग सेशंस में आपका मार्केट पूरा का पूरा एक रेंज के बीच में मूव किया और यहाँ पे आपको मल्टीपल टाइम्स मौका मिला। पहला मौका यहाँ पे मिला सेल करने का, दूसरा मौका बाई करने का यहाँ पे मिला, तीसरा मौका आपको सेल करने का यहाँ पे मिला।
फिर चौथा मौका बाई करने का मिला है, फिर यहाँ पे सेल करने का मौका मिला है, फिर यहाँ पे आपको बाई करने का मौका मिला है, फिर यहाँ पे आपको सेल करने का मौका मिला है। यानी इसके बेसिस पे आप बाई सेल दोनों करते हैं तो सेवन ट्रेड आप ले सकते थे और सेवन ट्रेड में आपको प्रॉफिट होता। अब इसके बाद मुझे अगर नुकसान भी हो जाए एक दो ट्रेड में तो क्या फर्क पड़ता है, मैंने ऑलरेडी यहाँ से प्रॉफिट कमा लिया। तो इस तरीके से आप VOLUME PROFILE के बेसिस पे फाइंड कर सकते हैं। अब यहाँ पे क्या मतलब है, यहाँ पे मैक्सिमम वॉल्यूम यानी पॉइंट ऑफ कंट्रोल क्या मतलब है, मैंने आपको बताया था जहाँ पे ज़्यादा वॉल्यूम हो समझ जाइए कि वहाँ पे क्या हो, big volume that means to big players. यहाँ पे बिग प्लेयर्स बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड हैं और ये आपको एक्युमुलेशन फेज और डिस्ट्रीब्यूशन फेज के बारे में भी आइडिया दे देता है। जैसे ही प्राइस यहाँ पे आता है ये आपका क्या बन जाता है, ये आपका बन जाता है एक्युमुलेशन फेज या फिर एक्युमुलेशन जोन, जहां पे बिग प्लेयर्स क्या करते हैं, बाइंग करते हैं। उसके बाद जैसे इस रेंज के पास आता है ये आपका क्या बन जाता है, ये आपका बन जाता है डिस्ट्रीब्यूशन फेज। इसके ऊपर हमने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है, वो वीडियो भी आप देख सकते हैं। ये बन जाता है आपका डिस्ट्रीब्यूशन फेज, जहां पे सेलिंग किया जाता है, जहां पे माल को डंप किया जाता है। तो इस तरीके से आप एक्युमुलेशन और डिस्ट्रीब्यूशन फेज को भी आइडेंटिफाई कर सकते हैं। अगर आपने ये वाला वीडियो नहीं देखा तो आप आई बटन पे क्लिक करके एक्युमुलेशन फेज और डिस्ट्रीब्यूशन फेज वाला वीडियो देख सकते हैं, नहीं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी इसका लिंक मिल जाएगा। तो इसी तरीके से आप और भी मल्टीपल एग्जांपल देख सकते हैं। यहाँ पे भी रिलायंस का भी एग्जांपल देख सकते हैं। देखिए ये इसका क्या था, पॉइंट ऑफ कंट्रोल था, और ये पॉइंट ऑफ कंट्रोल इसके लिए क्या काम करेगा, रेजिस्टेंस के रूप में काम करेगा। और जैसे प्राइस देखिए इस लेवल करीब आया जहां पे आपका VOLUME PROFILE थी ना, उसके बाद प्राइस आपका नीचे की तरफ गिरा है। सेम तरीके से आप दूसरे स्टॉक्स में भी किसी में भी कर सकते हैं। टीसीएस का भी एग्जाम्पल मैं यहाँ पे लेना चाहूँगा, देख सकते हैं इस लेवल करीब टीसीएस गया जहां पे वॉल्यूम थी ना, उसके बाद प्राइस आपका नीचे की तरफ गिरा है। और नीचे में देख सकते हो जहां पे वॉल्यूम थी ना, इसके बाद प्राइस आपका वापस से रिवर्सल ऊपर की तरफ लेता है। तो इस तरीके से आप एक रेंज डिसाइड कर सकते हो और उसके बेसिस पे आप ईजिली इंट्राडे पोजीशंस ले सकते हो, और ये आपको बता देगा कि कब और किस लेवल पे बिग प्लेयर्स इंटरेस्टेड हैं। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, उम्मीद करते हैं कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया प्लीज़ लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए, ताकि इस तरह के और भी हम इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपके लिए रेगुलर बेसिस पे लाते रहेंगे। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।